दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के लिए विश्व के भूगोल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के रिवीजन के अंतर्गत इस वीडियो में प्रस्तुत है विश्व के देश, राजधानियां और उनके भौगोलिक उपनाम से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग दो, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो, विश्व के देश, राजधानियां और भौगोलिक उपनाम से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग दो। पहला प्रश्न है कि सर्वाधिक उत्तरी दक्षिणी अक्षांशीय लंबाई वाली सीमा वाला देश कौन सा है? रूस, चिली, चीन और ब्राजील। तो यहाँ पर उत्तरी दक्षिणी अक्षांशीय लंबाई सीमा वाला देश पूछा है, तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी चिली। याद रखिएगा कि मुख्य भूमि के अक्षांशीय विस्तार के दृष्टिकोण से सर्वाधिक उत्तरी दक्षिणी अक्षांशीय लंबाई सीमा वाला देश चिली है। अगला है, निम्नलिखित देशों में कौन सा स्थल अवरुद्ध देश नहीं है, आपको बताना है। अफगानिस्तान, लाइबेरिया, लाओस और लग्जमबर्ग। तो सही उत्तर लाइबेरिया जो है ये लैंड लॉक्ड कंट्री नहीं है। आप देख सकते हैं दोस्तों, लाइबेरिया स्थल अवरुद्ध देश नहीं है, जबकि अफगानिस्तान, लाओस और लग्जमबर्ग की सीमा कहीं भी समुद्र से नहीं मिलती है और इस कारण ये स्थल अवरुद्ध देश कहे जाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अफ्रीका का स्थलावृत्त देश है? अंगोला, चाड, सेनेगल, केन्या या फिर सेनेगल। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा चाड, ऑप्शन बी। याद रखिएगा चाड जो है स्थल अवरुद्ध यानी लैंड लॉक्ड कंट्रीज के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित महाद्वीपों में से किसमें कोई स्थल अवरुद्ध देश नहीं है? अफ्रीका, एशिया, यूरोप या उत्तरी अमेरिका। तो सही उत्तर है उत्तरी अमेरिका महाद्वीप, ऑप्शन डी। दोस्तों याद रखिएगा उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में कोई स्थलरुद्ध देश नहीं है। इसमें जो भी देश हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा और मैक्सिको की सीमाएं समुद्र तटों से मिलती हैं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप देख लीजिए कि उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में कोई लैंड लॉक्ड कंट्री नहीं है और सभी देश संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा और मैक्सिको की सीमा समुद्र तट से मिलती है। अगले प्रश्न पर आते हैं, मैकमोहन लाइन क्या है आपको बताना है। भारत चीन सीमा, भारत नेपाल सीमा, भारत पाकिस्तान या भारत बांग्लादेश सीमा। तो आप जानते हैं भारत चीन सीमा, इसको मैकमोहन लाइन कहा जाता है और ये भारत और चीन के मध्य सीमा बनाता है।
अगले प्रश्न पर आते हैं, रेडक्लिफ लाइन सीमा निर्धारित करती है किसके बीच? तो सही उत्तर भारत और पाकिस्तान के बीच, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। याद रखिएगा, रेडक्लिफ लाइन भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा निर्धारण करती है। इसी तरह विभिन्न देशों की सीमाओं से भौगोलिक सीमाएं, इसके अंतर्गत एक प्रश्न पूछा जाता है कि अड़तीसवीं समांतर सीमा रेखा किन दो देशों को विभाजित करती है, आपको बताना है। तो ये उत्तरी कोरिया और दक्षिणी कोरिया, याद रखिएगा ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है दोस्तों कि अड़तीसवीं समांतर अथवा उत्तरी अक्षांश सीमा रेखा उत्तरी कोरिया और दक्षिणी कोरिया को विभाजित करती है। अड़तीसवीं समांतर सीमा रेखा उत्तरी और दक्षिणी कोरिया की सीमा रेखा है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है, आपको बताना है। आप देखिए, कोपेनहेगन डेनमार्क की राजधानी है, बर्लिन जर्मनी सही नहीं है, पेरिस फ्रांस की राजधानी है और ओस्लो नॉर्वे की राजधानी है। तो याद रखिएगा दोस्तों, बर्ली बर्लिन जर्मनी का राजधानी नगर होने के साथ जर्मनी के राज्यों में से एक है और अन्य सभी राजधानी जो हैं ये केवल केवल राजधानी नगर ही हैं, जबकि बर्लिन जर्मनी का राजधानी और एक शहर भी है। अगले प्रश्न पर आते हैं, कौन सा एक युग्म सुमेलित नहीं है, आपको बताना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। अम्मान जॉर्डन सही है, बिश्केक ताजिकिस्तान सही नहीं है, उलान बटोर मंगोलिया की राजधानी है और सनाया ये अमन की यमन की राजधानी है। तो याद रखिएगा अम्मान जॉर्डन की राजधानी है, बिश्केक जो है ये ताजिकिस्तान की नहीं बल्कि किर्गिस्तान की राजधानी है, याद रखिएगा। उलान बटोर मंगोलिया की और सनाया यमन की राजधानी है। तो ऑप्शन बी आपका सही सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। यहाँ देखिए महत्वपूर्ण प्रश्न है। चीन संघाई ये आपका सुमेलित नहीं है। कनाडा की राजधानी ओटावा, ऑस्ट्रेलिया की कैनबरा और रूस की मास्को है। तो चीन की राजधानी बीजिंग है, न कि संघाई, इसलिए ऑप्शन ए आपका सुमेलित नहीं है और यही सही उत्तर हो जाएगा क्योंकि पूछा गया है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी है, सही है। बोलीविया की लापाज है, सही है। इथोपिया की लुसाका सही नहीं है और यूक्रेन की राजधानी कीव है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, इथोपिया की राजधानी लुसाका नहीं है, इथोपिया की राजधानी अदिस अबाबा है, लुसाका जाम्बिया की राजधानी है और अन्य विकल्प आपके सही सुमेलित हैं।
अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर किसी देश की राजधानी नहीं है? कैनबरा, सिडनी, वेलिंगटन या फिर रियाद। तो सही उत्तर है सिडनी जो है, सिडनी ये किसी देश की राजधानी नहीं है। अगर आप देखेंगे तो कैनबरा ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है, वेलिंगटन न्यूजीलैंड की, रियाद सऊदी अरब की राजधानी है, सिडनी ऑस्ट्रेलिया का बंदरगाह शहर है। अगला प्रश्न है कि हेलसिंकी किसकी राजधानी है? बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो हेलसिंकी फिनलैंड की राजधानी है, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। कोपेनहेगन डेनमार्क की, ओस्लो नॉर्वे की और स्टॉकहोम स्वीडन की राजधानी है। अगला प्रश्न सुमेलन करना है और आप देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण सुमेलन आपका है। श्रीलंका की राजधानी कोलंबो है, मालदीव की माले है, वर्मा की रंगून है, जिम्बाब्वे की जो है ये हरारे है और मॉरिशस की पोर्ट लुइस। तो यहाँ पर सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए तीन एक दो चार पाँच। अगला प्रश्न है दोस्तों, आप देख सकते हैं निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है, आपको बताना है। देखिए यहाँ पर देश और उनके राजधानी शहर दिए गए हैं, आपको बताना है कौन सा सही सुमेलित नहीं है। गिनी बिसाऊ की राजधानी बिसाऊ सही है, ताइवान की ताइपेई सही है, निकारागुआ की मानागुआ सही है, मालदीव की मालाबो ये आपका सही नहीं है क्योंकि मालदीव की राजधानी माले है, मालागो मालाबो जो है इक्वेटोरियल गिनी की राजधानी है, तो मालदीव की राजधानी माले है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अलास्का किस देश का हिस्सा है? ग्रीनलैंड, यूएसए, कनाडा या यूनाइटेड किंगडम? तो सही उत्तर ग्रीन अलास्का यूएसए का हिस्सा है। अलास्का संयुक्त राज्य अमेरिका का एक प्रांत है। ये कनाडा के पश्चिम में अमेरिका से दूर स्थित अमेरिका का भाग है। अगला प्रश्न है, कंधार कहाँ पर स्थित है? दक्षिण अफगानिस्तान में, उत्तरी अफगानिस्तान में, पूर्वी इराक में या पश्चिमी पाकिस्तान में? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा दोस्तों, ये दक्षिणी अफगानिस्तान में स्थित है। याद रखिएगा, कंधार अफगानिस्तान के कंधार प्रांत की राजधानी है। ये प्रांत अफगानिस्तान के दक्षिण में पाकिस्तान की सीमा के निकट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सबसे अधिक ऊंचे स्थान पर बसा है? गारटोला, लहासा, काठमांडू या थिम्पू? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा लहासा। लहासा को निषिद्ध शहर कहा जाता है दोस्तों। इसमें लहासा की समुद्र तल से ऊंचाई 3650 मीटर है। थिम्पू की जो है दो हज़ार चार, दो हज़ार दो सौ अड़तालीस, काठमांडू चौदह सौ मीटर। तो लहासा विश्व में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित नगरों में से एक है।
अगला प्रश्न है, डरबन नगर कहाँ पर स्थित है? तो डरबन दक्षिण अफ्रीका का नगर है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर आते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन देश आर्कटिक वृत्त के दक्षिण में पाया जाता है? फिनलैंड, आइसलैंड, नॉर्वे या फिर स्वीडन? तो सही उत्तर आइसलैंड, ऑप्शन बी। याद रखिएगा, आइसलैंड आर्कटिक वृत्त के दक्षिण में स्थित देश है। फिनलैंड, नॉर्वे और स्वीडन से आर्कटिक वृत्त गुजरता है। एक और प्रश्न है, पूछा गया था कि सन सिटी कहाँ पर स्थित है? तो सही उत्तर है सन सिटी दक्षिण अफ्रीका के उत्तर पश्चिमी प्रांत में एलैंड्स नदी और पिलानेसबर्ग पर्वत के मध्य स्थित है। तो ये दक्षिण अफ्रीका में स्थित है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कांटो मैदान किस देश में स्थित है? चीन, कंबोडिया, न्यूजीलैंड या जापान? तो सही उत्तर कांटो मैदान जापान में स्थित है। ये जापान का अत्यधिक विकसित नगरीकृत और औद्योगिक भाग है। अगले प्रश्न पर आते हैं, मैक्सिको देश स्थित है कहाँ पर? दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में, उत्तर अमेरिका महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप या यूरोप महाद्वीप में? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर है मैक्सिको उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। मैक्सिको के उत्तर में संयुक्त राज्य अमेरिका तथा दक्षिण पूर्व में ग्वाटेमाला स्थित है। अगले प्रश्न पर आते हैं, टर्की का कौन सा नगर पश्चिम का द्वार कहलाता है? आपको बताना है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। टर्की का कौन सा नगर पश्चिम का द्वार कहलाता है? तो सही उत्तर आप जान लीजिए कि ऑप्शन है अदन, अंकारा, इस्तांबुल या इजमीर। तो आपको बताना है कि कौन सा नगर पश्चिम का द्वार कहलाता है, तो ये है इस्तांबुल। इस्तांबुल प्रायद्वीप क्षेत्र में स्थित टर्की या तुर्की का शहर है, जिसके तीन भाग मारमरा सागर, बास्पोरस और गोल्डन हार्न जैसे जलीय क्षेत्रों से घिरे हैं। इस्तांबुल की अवस्थिति के कारण इसे पश्चिम का द्वार कहा जाता है। अगला प्रश्न है, किस देश को श्वेत हाथी की भूमि कहा जाता है? तो ये है थाईलैंड। थाईलैंड को सफ़ेद हाथी की भूमि कहा जाता है। सफ़ेद हाथी थाईलैंड में पवित्र माना जाता है। अगला प्रश्न है, सूर्योदय के देश के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? तो ये आसान सा प्रसिद्ध है, आसान सा प्रश्न है, जापान। आप जान लीजिए कि जापानी लोग अपने देश को निप्पन कहकर पुकारते हैं। इसका अर्थ सूर्योदय का देश होता है, इसलिए जापान को सूर्योदय का देश यानी लैंड ऑफ राइजिंग सन कहा जाता है। अगला प्रश्न है, किसे झीलों की वाटिका कहा जाता है? तो झीलों की वाटिका के नाम से फिनलैंड प्रसिद्ध है। फिनलैंड को झीलों की वाटिका या झीलों का बगीचा कहा जाता है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर नहरों का शहर कहलाता है? एम्स्टर्डम, रोम, वेनिस या एथेंस? तो सही उत्तर वेनिस। याद रखिएगा, वेनिस को नहरों का शहर कहा जाता है। ये दुनिया के सबसे खूबसूरत शहरों में से एक है। अगला है, किसे स्वर्ण द्वार का नगर कहा जाता है? पेरिस, एम्स्टर्डम, मुंबई या सैन फ्रांसिस्को? तो सही उत्तर है गोल्डन गेट सेतु अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को नगर में सैन फ्रांसिस्को खाड़ी के दोनों छोरों को जोड़ने वाला पुल है। इसी कारण सैन फ्रांसिस्को को स्वर्ण द्वार का नगर कहा जाता है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, किस नगर को पूर्व का मैनचेस्टर कहा जाता है? तो सही उत्तर पूर्व का मैनचेस्टर या जापान का मैनचेस्टर के नाम से ओसाका को कहा जाता है। ओसाका, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। तो याद रखिएगा, पूर्व का मैनचेस्टर ओसाका को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश का क्षेत्रफल सबसे कम है? बरमूडा, सीरिया, नाइजीरिया या वेटिकन? तो सही उत्तर है वेटिकन सिटी, ऑप्शन डी। याद रखिएगा दोस्तों, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे छोटा संप्रभु देश वेटिकन सिटी है। अगला प्रश्न है, ग्रेट आर्टिजियन बेसिन किस देश में अवस्थित है? अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, रूस या ब्राजील? तो सही उत्तर ऑस्ट्रेलिया में। याद रखिएगा दोस्तों, ग्रेट आर्टिजन बेसिन ऑस्ट्रेलिया के आंतरिक भाग में ताज़ा पानी का एकमात्र प्रचुर स्रोत है। अगला है, लीबिया किस महाद्वीप में स्थित है? तो आप जानते हैं लीबिया अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर आते हैं, कांगो प्रजातांत्रिक गणतंत्र यानी डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो यानी डीआरसी कांगो का प्रारंभिक नाम क्या था आपको बताना है। घाना, रोडेशिया, तंजानिया, जायरे या टोंगा? तो सही उत्तर जायरे, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। दोस्तों, कांगो प्रजातांत्रिक गणतंत्र का प्रारंभिक नाम जायरे था। ये एक मध्य अफ्रीकी देश है जो अपने गृह युद्ध के कारण काफ़ी चर्चा में रहा था। अगला प्रश्न है, ओटावा किस देश की राजधानी है? तो सही उत्तर ओटावा कनाडा की राजधानी है और यहाँ कागज निर्माण उद्योग बहुप्रचलित है। अगला प्रश्न है, दुबई है कहाँ पर? बहुत ही आसान सा प्रश्न है। बहरीन में, कुवैत में, संयुक्त अरब अमीरात में, ओमान में या सऊदी अरब में? तो दुबई संयुक्त अरब अमीरात का एक बंदरगाह नगर है। संयुक्त अरब अमीरात एक खाड़ी देश है और इसकी राजधानी अबू धाबी है।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से भारत का कौन सा पड़ोसी देश स्थल सीमा से घिरा हुआ नहीं है? म्यांमार, भूटान, नेपाल या अफगानिस्तान? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो सही उत्तर है म्यांमार। यहाँ पर देखिए ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन ए सही उत्तर है। आप देख सकते हैं दोस्तों, म्यांमार जो है ये बंगाल की खाड़ी और अंडमान सागर से घिरा है, जबकि भूटान, नेपाल और अफगानिस्तान स्थलीय सीमा से घिरे हुए हैं। अगला प्रश्न है, नेपाल भारत के अलावा किस देश के साथ अपनी सीमा साझा करता है? नेपाल भारत के अलावा किस देश के साथ अपनी सीमा साझा करता है, आपको बताना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। चीन, भूटान, बांग्लादेश या अफगानिस्तान? तो सही उत्तर है नेपाल भारतीय उपमहाद्वीप में स्थित दक्षिण एशियाई स्थलरुद्ध हिमालयी राष्ट्र है। नेपाल के उत्तर में चीन का स्वायत्तशासी प्रदेश तिब्बत है और दक्षिण पूर्व और पश्चिम में भारत स्थित है। तो सही उत्तर यहाँ पर आपका हो जाएगा चीन। तो भारत के अलावा नेपाल चीन से अपनी सीमा साझा करता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश के साथ चीन की सीमा सबसे लंबी है? रूस, भारत, म्यांमार या मंगोलिया के साथ? तो मंगोलिया, याद रखिएगा, मंगोलिया के साथ जो है चीन की सीमा रेखा सबसे लंबी 4677 किलोमीटर है। अफगानिस्तान के साथ सबसे छोटी सीमा 76 किलोमीटर है। अगला प्रश्न और आज की वीडियो का आखिरी प्रश्न है कि बर्मा का नया नाम म्यांमार है और इसकी राजधानी है। ऑप्शन है न्यापीते, अराकान, रंगून या आवा। तो सही उत्तर है बर्मा का नया नाम म्यांमार है और इसकी राजधानी रंगून से परिवर्तित करके न्यायपीते कर दी गई है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। इसमें आपने विश्व के प्रमुख देशों की राजधानियां और भौगोलिक उपनाम से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर किया। ये प्रश्न आपके आगामी परीक्षाओं की तैयारी और रिवीजन के दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिए। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।